सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आज आपको एक छोटी सी खुशखबरी देना चाहेंगे। पाँच हजार बासठ रुपया आंगनबाड़ी बहन के खाते में कल आया है और ये पैसा किस मद का है, उन बहन का क्या कहना है, अभी उन सब बातों को आपको हम बताएंगे। इसके अलावा भी इस वीडियो में कई जानकारियां लगी हैं। सभी भाई बहनों से अनुरोध है कि वीडियो को पूरा देख करके ही जाना। बात करते हैं आज सुबह के इस वीडियो की, तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल से ना जुड़े हों तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि हर रोज आप ऑल इंडिया की जानकारियों को देख पाएं। तो बहनों, आपको सबसे पहले यह बता दें कि उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले से आती हैं अनीता बहन, और अनीता बहन ने बताया है कि उनके खाते में पैसे आए हैं और ये पैसे कल ही उनके खाते में आए हैं। आप देख सकते हैं पाँच हजार बासठ रुपया है जो कि तीस नवंबर को कल उनके खाते में पहुंचा है। और बहन हमारी यहाँ पर उन्होंने और क्या बताया उन्होंने वो भी आप देखिए। उन्होंने कहा है, भैया जी गुड नाइट, आज हमारे खाते में पाँच हजार बासठ रुपया आया है। ये हौसला पोषण वाला है पैसा। गाजीपुर जिले के जमानिया परियोजना से हैं अनीता बहन, लेकिन जो हजार रुपया सबके खाते में आ रहा है वो नहीं आया है। यानी आपने देखा होगा अभी हाल फिलहाल में कुछ जिलों में बहनों का हजार रुपया खातों में आया है। वो पैसा हार्ड कुक्ड के तहत केंद्र पर साफ सफाई के लिए, उन सब चीज़ों के लिए जो है सामान खरीदने के लिए है और रजिस्टर अभिलेखों को जो है उनके लिए पैसा आया है, लेकिन वो पैसा उनके वहां भी नहीं पहुंचा है। लेकिन ये पाँच हजार बासठ रुपया उन्होंने कहा है आया है, और ये पैसा उन्होंने ये भी कहा है कि हौसला पोषण वाला है। क्या आप में से जो बहनें वीडियो देख रही हैं, आप किन किन जिलों से हैं, क्या आपके जनपद में हौसला पोषण के तहत इतना पैसा देखने को हाल फिलहाल में मिला है, कल या परसों या इस तरह से? तो आप कमेंट में अवगत करा सकती हैं या ऑल इंडिया पर आप जो है व्हाट्सएप पर भी मैसेज डाल सकती हैं। वहीं बहनों दूसरी तरफ चलते हैं, सोनिया बहन हैं और ये आती हैं मुजफ्फरनगर से। उन्होंने मुजफ्फरनगर से भी अपने मानदेय को जब चेक किया तो उन्होंने क्या पाया कि उनके वहां जो हजार रुपया है वो आ चुका है। आप देखिएगा यहां पर बहन ने नीचे लिखा है, हमारे यहां भी आया है हजार रुपया। सोनिया बहन है, सदर ब्लॉक से आती हैं और जिला जो इनका है वो मुजफ्फरनगर पड़ता है। तो आप में से बहनों को कहना चाहेंगे धीरे धीरे करके पैसे पहुंच रहे हैं। ये हजार रुपये में लिखा है पर्पज में 42 अन्य व्यय प्रशासनिक व्यय के तहत ये पैसा दिया गया है। अब ये जो है पोषण अभियान के तहत वाला भी हो सकता है अन्य वे के लिए, और या फिर रिचार्ज का भी, क्योंकि दोनों तरह में जो पैसे हैं वो हजार हजार मद में ही आने हैं। पहले रिचार्ज के पैसे इकट्ठा जो है आते थे, लेकिन अब वो 2000 सालाना हो गए हैं, तो 2000 सालाना के हिसाब से वो हजार रुपया छमाही पर सरकार भेजती है। तो धीरे धीरे करके छः महीने होने को हैं, जिसके चलते रिचार्ज के पैसे आने की भी बातें हाल फिलहाल में सामने आई थी। ऑल इंडिया पर उन चीज़ों का जिक्र भी हुआ था कि कौन से जनपद से क्या-क्या जानकारियां निकली हैं। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं वीडियो को डेली देखा करें और पूरा देखा करें। आधा अधूरा देखेंगे छोड़कर चले जाएंगे तो कोई ना कोई बातें आपकी रह जाएंगी, फिर चीज़ें समझ में नहीं आ पाएंगी। आगे चलते हैं, आपको कुछ और भी बताते हैं। ये लेटर है संतोष कुमार श्रीवास्तव जी हैं, जो कि जिला कार्यक्रम अधिकारी हैं उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले में। उन्होंने 23 नवंबर को एक लेटर जारी किया है जिसका पत्रांक 12 21 से 27 है। बाल विकास परियोजना अधिकारी जामो, जगदीशपुर और बाजार शुक्ल, तो इनके लिए ये लेटर जारी है और उसमें उन्होंने लिखा है कि पत्र के साथ संलग्न room to read India trust के पत्र का संदर्भ ग्रहण करें, जिससे साक्षरता कार्यक्रम के लिए चयनित 20 को-लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों के जो बच्चे हैं उनके बेसलाइन असेसमेंट तथा आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के बाल वाटिका शिक्षण आधारित प्रशिक्षण प्रदान कराए जाने के संबंध में अनुरोध किया गया है। उक्त पत्र इस निर्देश के साथ है कि अपनी अपनी परियोजना के अंतर्गत चयनित आंगनबाड़ी केंद्रों में कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को प्रशिक्षण में प्रतिभाग करने तथा संस्था के प्रतिनिधियों को यथा आवश्यक सहयोग प्रदान करना सुनिश्चित करें। तो आइए देखते हैं इस संस्था से रिलेटेड और क्या-क्या बातें निकल के आई। तो ये रहा room to read India trust का एक लेटर जो कि 22 नवंबर को भेजा गया है जिला कार्यक्रम अधिकारी महोदय को अमेठी जनपद में, और उन्होंने लिखा साक्षरता कार्यक्रम के लिए चयनित 20 कोलोकेटेड आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के बाल वाटिका शिक्षण आधारित प्रशिक्षण के संबंध में है। तो मैंने अभी आपको हाल ही में बताया था कि आंगनबाड़ी बहनों का साक्षरता कार्यक्रम के तहत प्रशिक्षण होना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे इस मामले में क्या लिखा गया। जानकारियां बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, कृपया पूरा वीडियो सभी भाई बहन देख करके ही जाएं। बहनों आपको बता दें इसमें लिखा है महानिदेशक स्कूल शिक्षा लखनऊ के कार्यालय पत्रांक जो कि 18/8/2023 का लेटर है, जिसके अनुपालन में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी और अमेठी के कार्यालय पत्रांक दिया है जो कि उनतीस नौ तेईस का लेटर, जिसके निर्देश के क्रम में रूम टू रीड संस्था के द्वारा जनपद के तीन प्रखंड हैं, जामो है, जगदीशपुर है, शुकल बाजार है। इनमें 30 विद्यालयों के चयन का कार्य पूर्ण कर चुकी हैं, जिनमें 20 विद्यालयों में को लोकेटेड आंगनबाड़ी हैं, जहां पर बाल वाटिका के साथ भी कार्य किया जाना है। चयनित आंगनबाड़ी के कक्षा कक्ष में संस्था द्वारा, संस्था लिख दिया गया, संस्था वो लिखना चाहते होंगे, संस्था द्वारा रंग रोगन का कार्य कराया जा रहा है। साक्षरता कार्यक्रम के अग्रिम चरण में संस्था इन 20 आंगनबाड़ी केंद्रों में कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ती का तीन दिवसीय बाल वाटिका शिक्षण आधारित जो प्रशिक्षण है वो उसका आयोजन करना चाहती है। हम आंगनबाड़ी कार्यकर्ती का यह प्रशिक्षण 13 से 15 दिसंबर के बीच आयोजित करना चाहेंगे। तो बहनों, 13 से 15 दिसंबर के बीच में आपका प्रशिक्षण रहेगा। अतः आपसे अनुरोध है उक्त प्रशिक्षण आयोजित करने की सहमति और सहयोग प्रदान करें। साथ ही संबंधित आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को प्रशिक्षण में प्रतिभाग करने के लिए संबंधित आंगनबाड़ी केंद्र संचालकों को निर्देश करने का कष्ट करें। इस प्रशिक्षण को आयोजित करने हेतु हमें बीआरसी जगदीशपुर में एक हॉल उपलब्ध कराने की अनुमति एवं सहयोग प्रदान करें। हम आपके इस अनुग्रहपूर्ण सहयोग के आभारी रहेंगे। आशा करते हैं कि पूर्व की भांति आपका सहयोग एवं मार्गदर्शन प्राप्त होता रहेगा। 20 को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों की सूची भी संलग्न करके दे दी गई है। उनमें की कौन-कौन से केंद्र हैं सुनिएगा। आ, बात करें शुकल बाजार में तो आंगनबाड़ी जो कि तेरा, तेरारपुर पर में पड़ता है और साथ ही साथ जो है मोहन पश्चिम फर्स्ट में है और फिर आपका शांत साथिन में है, फिर आपका काजीपुर निरहीगढ़ में है, फिर फतेहपुर पूरे भाऊ में है, फिर जो है विशंभर पट्टी में है, फिर पूरे सुकन में है। फिर जामो की बात करें तो कटकरपुर में है और फिर देवसीपुर में है, पूरे ठकुरान में है और रानी पश्चिम में है और कटारी फर्स्ट में है, सरमे में है और कमरौली में है। कमरौली जगदीशपुर में पड़ता है तो जगदीशपुर के कमरौली में है और जो जगदीशपुर के हैं वो सिंदुरवा में है, उतेलवा में है, पालपुर में है, डोमाडीह में है और मेरान मुबारकपुर में है और कठौरा में है। साथ ही कुल चयनित जो बाल वाटिकाएँ हैं।
सुकुल बाजार में सात हो गई, जामो में छः हो गई, जगदीशपुर में सात हो गई, कुल बीस हो गई। इस तरह से चीज़ें यहाँ पर दर्शाई गई। वहीं पर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी ने भी अमेठी जनपद के जो हैं उन्होंने उनतीस नौ को लेटर ये निकाला था विकासखंड शुक्ल बाजार, जामो और जगदीशपुर वगैरह के लिए, जिसमें रूम टू रीड संस्था के सहयोग से आपके विकासखंड में साक्षरता कार्यक्रम चलाए जाने के विषय में था, जिसमें बोला गया था यहाँ पर कि रूम टू रीड की टीम द्वारा शासन के सहयोग से तीस परिषदीय विद्यालय का चयन हुआ। चयनित विद्यालय परिसर में अवस्थित को लोकेटेड केंद्रों में साक्षरता कार्यक्रम संचालित किया जाना है। इन्हीं सब चीज़ों को लेकर निर्देश थे। संजय तिवारी बेसिक शिक्षा अधिकारी अमेठी के, उन्होंने ये लेटर जारी किया था। तो आगे चलते हैं और भी भाइयों बहनों आपको बताते हैं। यहाँ पर ये सुनीता बहन है अमेठी से, जिन्होंने अमेठी से एक ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी से ऑल इंडिया को अवगत कराया है। वहीं राजकुमारी बहन है, हापुड़ जनपद से आती हैं और उन्होंने भी अपनी समस्या को बताया है। आइए देखते हैं इनकी क्या समस्या है। उन्होंने लिखा है, भैया जी मैं राजकुमारी हापुड़ जिले से हूँ और भैया जी हमारे अकाउंट में दो हज़ार रुपया नहीं आया और ना ही रिचार्ज का दो हज़ार रुपया आया और ना ही पीएलआई का भी आया और ना ही दो हज़ार रुपया रजिस्टर के लिए आने थे, ना वो भी नहीं आए। तो बहन रजिस्टर के लिए दो हज़ार नहीं आने थे, हार्ड कुक्ड वाली पंजिकाओं के लिए हज़ार रुपया आना था और उस हज़ार रुपये में आपको रजिस्टर भी थे लेने और उसके अलावा साफ़ सफाई के लिए साबुन वाबुन ये दुनियादारी का झाड़ू पोछा वो सब भी लेना करना था। तो इस तरह से था और मैंने तो कई बार बताया है, फिर भी आपने दो हज़ार यहाँ पर लिखे हैं। खैर कोई बात नहीं है, वीडियो को पूरा सभी बहनें देखा करें और ध्यान से सुना करें। इधर देखिए ये उन्होंने आगे लिखा है, ये काम को तो टाइम से पहले बोल देते हैं, हमारे भी परिवार हैं, हमारे भी खर्चे हैं। भैया बिल्कुल सही बात है, इनको पता नहीं है आंगनबाड़ी को एक तो मिलते बहुत सारे पैसे हैं और ऊपर से ये भी टाइम पर नहीं देते, इनको थोड़ा भी तरस नहीं आता हम लोगों पर। भैया जी आपसे हाथ जोड़कर यही बोलते हैं कि आप कुछ सोचो हमारे बारे में। बहन हम हम तो सोच ही रहे हैं, हम तो इसीलिए सुबह शाम दोपहर तीनों वीडियो केवल और केवल आपकी ही खबरों के लिए हम दिखाते हैं और किसी भी तरह की खबरों को भी नहीं लाते। वहीं दूसरी तरफ जितना हमारे हाथ में है आवाज़ उठाना, खबरें दिखाना और सोशल मीडिया के तहत बाकी चीज़ें जो हैं हमारे अधिकार क्षेत्र में तो आती नहीं हैं कि हम जो है पेमेंट कर दें या करें, ऐसी चीज़ें हैं। तो जो जिसका काम है वहीं से तो संभव होगा। तो इस बारे में जो भी मैंने समय समय पर मार्गदर्शन दिए हैं उन्हीं के आधार पर आप सब बहनें आगे बढ़ सकती हैं। अनीता बहन हैं, बलिया जनपद से आती हैं और उन्होंने अपने आंगनबाड़ी पोषण ट्रैकर ऐप पर अपना फ़ोटो वोटो जो खींचने का सिस्टम नया अपडेट आया है उसको भी करना शुरू कर दिया। सुधा बहन है सिद्धार्थनगर से, उन्होंने अपने वहाँ से एक ये फ़ोटो भेजी है साथ ही साथ हमारे पास शशि किरण बहन है, मेरठ से आती हैं और उन्होंने कहा है आज मेरठ में रेल मंत्री जी का कार्यक्रम था जिसमें बहनों ने स्टॉल लगाया था। तो ये कल वहाँ पर कार्यक्रम हुआ है जिस जहाँ से उन्होंने कुछ तस्वीरें भेजी हैं। तो कोई भी मंत्री आते हैं, आंगनबाड़ी बहनें वहाँ ज़रूर बुलाई जाती हैं और कहीं इंस्टा जो स्टॉल लगाती हैं अपना, तो कहीं पर जो है ये देखो स्टॉल बहनों ने वहाँ लगाई थी, समेकित बाल विकास पुरस्कार विभाग के तहत हार्दिक स्वागत करता है और ऐसे ही सिस्टम सब चलता है। तो यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि काफ़ी कुछ है जो कि बहनों को विभागीय जो तरह तरह के सेंटर पर काम करने चाहिए उनको ना करके इस तरह से कहीं मंत्री जी आ रहे, कहीं कोई आ रहा, कभी कुछ आ रहा, तो वो सब ज़्यादा कराया जाता। जबकि आंगनबाड़ी केंद्रों पर आंगनबाड़ी के बच्चों को प्री प्राइमरी एजुकेशन बाल वाटिका की शिक्षा देना अति आवश्यक है, वो नहीं हो पाता। अब ऐसे में जब हार्ड कुक्ड भी चलने लगेगा तो फिर और मुसीबतें, क्योंकि आंगनबाड़ी सेंटर तो बहुत से खाली हैं, कहीं सहायिका नहीं है, केवल आंगनबाड़ी है, तो वहाँ तो फिर उनको खाना बनाना पड़ेगा अगर वो नॉन कोलोकेटेड में आती हैं। वहीं अगर कोलोकेटेड में भी हैं तब भी परोसना खिलाना तो फिर उन्हीं को पड़ेगा। या आंगनबाड़ी नहीं है, केवल सहायिका है, तो बेचारी वो क्या क्या करें, पढ़ाएं या खिलाएं या बनाएं, क्या क्या करेंगी। तो बहुत सारी दिक्कतें जो हैं कार्यकर्ताओं को देखने को मिल रही हैं। आप सब भाई बहनों का इस बारे में क्या विचार है, अगर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रियाओं को दे सकते हैं। आज के इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपको अगले वीडियो।